Hi this is Aditi तो आज है फुल मून और हम बनाने वाले हैं मून फेज नेकलेस। तो ये ज्वेलरी मैं बना रही हूँ एम सील और stapler से। तो मैं एम सील के दोनों पार्ट को इक्वली लेकर मिक्स कर लूँगी, मतलब कि अच्छे से ब्लेंड हो जाए। अब मैं डालूँगी थोड़ा सा पाउडर और इसे फ्लैट करने के लिए मैं बेल लूँगी। और अब मैंने ले ली है ये कैप, तो मुझे बनाना है मून फेज, तो मैं पाँच राउंड कट कर लूँगी। और अब मैं इस फेज को अकॉर्डिंग दो को हाफ से थोड़ा ज़्यादा और दो को हाफ से कम कट कर लूँगी। अब मैं आई पिन लूँगी, इसमें मोती डालूँगी। अब हमारे मून फेस को मैं उस पिन में रखकर चिपका दूँगी। ये सब एम सील के सूखने से पहले ही करना होगा। मुझे पिन के दोनों तरफ राउंड चाहिए जिससे मैं चेन को लटका सकूं, तो दूसरी तरफ भी मैं पिन लगा दूंगी और उसमें एक एक मोती भी डाल दूंगी। तो ये बैक से कुछ ऐसा दिख रहा है। इसे परमानेंट फिक्स करने के लिए मैं इसमें फेविकॉल लगा रही हूँ जिससे और ज़्यादा मजबूती आ जाए। यस, अब हम इसे जल्दी से कलर करेंगे। कलर करने के लिए मैं ले रही हूँ अपनी आई पैलेट। हाँ, और इसमें मैं सिल्वर कलर का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। और याद रखें ये इसको सूखने से पहले ही करना है। तो ब्रश से कलर अच्छे से नहीं लग रहा था तो मैंने फिंगर से ही कलर लगा लिया है और इसे सूखने के लिए छोड़ दिया। और अब मैं बना रही हूँ चेन। जी हाँ, stapler की चेन बनाऊंगी। इसके लिए मुझे stapler और छोटे-छोटे मोती चाहिए। तो मैं stapler को स्टेपल करके अंदर के पिन्स को निकाल लूँगी और थोड़ी मेहनत करनी होगी। मैं पिन के एक तरफ के फोल्ड को खोलूँगी, आप किसी टूल की भी हेल्प ले सकते हैं, और इसमें एक एक मोती डालकर उस फोल्ड को बंद कर दूंगी। अब दूसरा फोल्ड खोलकर वही प्रोसेस करूंगी। फर्स्ट फोल्ड में डालकर इसे बंद कर दूंगी। और साथ में मैं बताना चाहती हूँ ये आइडिया मुझे आया कैसे। एक्चुअली स्कूल टाइम पे ना, जब मैं अपने बुक के कवर चेंज करती थी तो मैं स्टेपल निकालना बहुत ज़्यादा पसंद करती थी। जब मैं स्टेपल पिन निकाल के रखती थी तो मैं सोचती थी मैं इसका कुछ कर लेती हूँ, और ऐसे ही करके मैं ब्रेसलेट बनाया था फर्स्ट अपना स्कूल टाइम पे, और वो मेरा सबसे फेवरेट ब्रेसलेट था। मुझे लगा कि मुझे अपना आइडिया आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाहिए, तो क्यों ना DIY jewellery के रूप में इसको प्रेजेंट किया जाए। तो लो, बातों ही बातों में हमारी चेन भी बनकर रेडी हो गई है। अरे देखो तो यार, ये कितनी सुंदर लग रही है, मतलब कि इतनी प्यारी लग रही है ना। असल में ऐसा लग रहा है जैसे मैंने मार्केट से ये चेन ली हो। अब मैं इसके आई पिन पर जंप रिंग लगाऊंगी और जंप रिंग को ही मैं stapler पिन से अटैच कर दूंगी। तो आप देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही करना है। जी हाँ, सही से समझ गए ना। मेरे पास लॉबस्टर हुक नहीं था, आप पीछे लॉबस्टर हुक लगा लीजिए। मुझे जल्दी से पहनना था इसे, तो मैं बिना लॉबस्टर हुक के ही इसे पहन लिया है। और आप देख सकते हैं यार ये कैसा लग रहा है।
तो आप देख सकते हैं यार ये कितना खूबसूरत लग रहा है, मतलब कि इतना प्यारा लग रहा है, मैं बता नहीं सकती। इसका कलर एकदम परफेक्ट है, जैसा मैं चाहती थी बिल्कुल ये वैसा ही बना है। और ये सामने से एकदम ऐसा लग रहा है जैसे मैंने मेटल की कोई ज्वेलरी पहन रखी हो। आप देख सकते हैं यार ये कितनी खूबसूरत लग रही है। मतलब और मैं बता दूं, इस ज्वेलरी को पहन के मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ गई थी और मेरी फ्रेंड बहुत देर तक देखती रही, उसे लगा कि मैंने मार्केट की ज्वेलरी पहनी है। बाद में उसने मुझसे पूछा तब मैंने बताया ये Handmade है और पूरी Handmade है। और वो चेन को देख के इतनी ज़्यादा शॉक्ड हो गई थी, उसने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि stapler से कोई चेन भी क्रिएट कर सकता है, stapler से कोई ज्वेलरी भी क्रिएट की जा सकती है। तो आप लोग बताइए आपको मेरा आइडिया कैसा लगा, कमेंट ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।